Joyful Learning, स्थर माध्यमिक, गतिविदी कर्मांग 24, गतिविदी का नाम कवीता विजयगान, गतिविदी हेतु आवशक तैयारी सामगरी, भाषा भारतिक अक्षा छे, पाठ सत्रा विजयगान, प्रिष्ठ संख्या 33, सायक सिक्षन सामगरी, भारत माता का एक बड़ा चित्र, तिरंगे जन्डे और सेना का एक छित्र, इस पर सिक्षक बच्चों से छोटी छोटी प्रिशन पूछेंगे, भाषा इक हील प्रिक्रिया, क्या बदला, बच्चों के दो समभो को अनार और कमल का नाम दे कर आपनी सामने खड़ा कर दे, पहले कमल समों के बच्चे अपने सामने खड़े अनार समों के बच्चे को ध्यान से देखें फिर कमल समों के बच्चे घुम कर अपना मुह दूसरी तरफ कर ले अब अनार समू के बच्चे एक मिनिट में अपने अपने कपड़ों या बालों में दिखने वाले कुछ बद्लाव कर लें जैसे कालर मोड लेना, कालर उलट लेना, कालर खड़ा कर लेना, बाल बिखेर लेना, चोटी आगे कर लेना, या पीछे कर लेना, जेब में पैन लगा लेना या निकाल देना आधी शिक्षक कमल समु के बच्चों को पलटने को कहेगा और पूछेगा देखो देखो क्या बदला कमल समु के बच्चे अपने सामने के बच्चे ने क्या बदला है बताएंगा शिक्षक शामपट पर समोह के सही उत्तर देने गलत या नहीं पता पाने की इस्तिती बच्चों की संख्या लिखेंगे शिक्षक शामपट पर समोह के सही उत्तर देने गलत या ना बता पाने वाले बच्चे एक-एक फूल का नाम बताएंगे इसके बाद अनार समों के बच्चे कमल समों के सामने वाले बच्चे को ध्यान से देखेंगे और पलट जाएंगे कमल समों के बच्चे अपने अपने कपड़ों या बालों में कुछ बदलाव करेंगे शिक्षक के देखो देखो क्या बदला कहने पर अनार समो के बच्चे कमल समो के सामने वाले बच्चे में आये बदलाओं को बताएंगे शिक्षक शामपट पर समो के सही उतर देने गलत या ना बता पाने वाले बच्चों की संख्या लिखेंगे अब गलत या ना बता पाने वाले अना सम्हों कि बच्चे एक-एक फल का नाम बताएंगे गतिविदी की प्रिकरिया शिक्षक सस्वर ओजपूर्ण भाषा में कविता अदर्ष वाचन करेंगे बच्चे अनुकर्ण वाचन करेंगे कविता को दो-तीन बात दो रहा हैं कविता पर ज्यादा से ज्यादा बच्चों को भूलने के अफसर दिये जाएं वर्ण इस्तर वर्ण इस्तर के लिए कविता में आये वर्ण जैसे स-र-ई-उ-ई-ई-ई-ए-ण-ड-ग-ट पढ़वाएं लिखवाएं एवं वर्णों का प्रतिलेखन एवं श्रुतिलेखन करवाएं आवशक हो तो बच्चों से उक्त वर्णों का अनुलेखन भी करवाएं शेस खाली स्थानों में बच्चों से वर्ण भरवाएं शब्द इस्तर के लिए कविता में आये शब्दों, तल्वारों, पत्वारों, बाधाएं, हिमाचल, अवनी, अंबर, संतप, परवस्ता, तपस्वी, लोहा, हरदय, धुरतर, अगस्त, दुर्दम, वीरवर, इत्यादी शब्दों का पुतिलेखन, शुर्तिलेखन करवाएं आओ बात करें, तो कि पक्स में क्या बरस रही है, कभी किसको किस से टकरा देना चाहता है, यदि तुम सैनिक होती तो क्या करती, निमिल लिखिश शब्दों पर अपने विचार वैक कीजिए, जैसे विजैगान, भारत माता, वीर शैनिक आदि